नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और जैसे कि मैं आपको बताऊं, CAP Round सेकंड का इंजीनियरिंग के लिए उनका जो रिजल्ट था वो आ गया है। अब दोनों भी राउंड खत्म हो चुके हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि और आपको अलॉटमेंट मिला है वो कैसे देखना है, बेटरमेंट कहाँ आपको दिखेगा, और उसके बाद हम ये जान लेंगे कि जो खाली सीट रहेगी उसका क्या होगा, और थोड़ी सी बातचीत अन्य मुद्दों पर भी करेंगे। तो चलिए बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। आपको पता होगा कि आपका पोर्टल है यहीं पे कहीं पे, मतलब अभी तो उन्होंने लिंक जब तक मैं ये वीडियो बना रहा था तब तक उन्होंने लिंक नहीं दी, पब्लिश की थी, लेकिन हालांकि आपको Institute-Wise Allotment का जो लिस्ट है वो भी आ गया है सेकंड राउंड का, आपको यहाँ पे कट ऑफ भी दिखेंगे। लेकिन ऐसी जो लिंक होती है आपको, या फिर आप, आप लॉगिन में देख लीजिए, दिया है नहीं वो मुझे पता नहीं, लेकिन आउटर लिंक उन्होंने अभी तक दी नहीं थी, लेकिन जो लिंक मेरे पास थी उसका इस्तेमाल करके मैं आपको दिखा सकता हूँ कि वो अभी एक्टिवेट हो चुकी है। तो ये लिंक है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, लेकिन मुझे ये विश्वास है कि जब तक ये वीडियो आप देखोगे वो लिंक आपको फ्रंट उनके पेज पर मिल जाएगी आपको। तो वो उसी प्रकार का है, आप जा सकते हो उस लिंक पर, आपको आपका एप्लीकेशन आईडी डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालनी है और आपका स्टेटस आपको पता चल जाएगा। हालांकि ये स्टेटस आपको आपके लॉगिन में भी अवेलेबल होगा, और बाकी की जो आगे क्या करना है उसके बारे में हम विस्तार से चर्चा हम अगले सेक्शन में करेंगे ही। तो सबसे पहले आपको ये पता चल जाएगा कि पिछले राउंड में आपको क्या मिला था और अब इस राउंड में उसका क्या हो गया। अगर आप बेटरमेंट को चले गए थे तो फिर बेटरमेंट हुई या नहीं हुई आपको पता चल जाएगा। अगर यहाँ पे बेटरमेंट नहीं हुई है तो फिर ये कॉलेज आपका फाइनल हो चुका है, ये ब्रांच आपकी फाइनल हो चुकी है। अगर यहाँ पे कोई मिलता है कॉलेज तो ये चला जाता है, ये आपको नहीं मिलता और ये आपको मिलता है। मतलब अब इस कंडीशन में अगर कोई स्टूडेंट्स का ये सवाल है कि मुझे जो यहाँ पे मिला है अब बेटरमेंट के थ्रू, अब वो मुझे नहीं चाहिए और ये जो है यही मुझे चाहिए, तो ये संभव नहीं है, क्योंकि आपने जो ऑप्शन फॉर्म भरा था इसका मतलब आपने समझा नहीं बेटरमेंट क्या होता है, आपको वो पता नहीं चला। तो दोस्तों आपको बेटरमेंट के ऑप्शन फॉर्म में बेटर बेटर ही ऑप्शन देने हैं, इससे बेटर। तो ये ऐसा ही माना जाता है कि आपको जो पहले मिला था, ये जो अब आपने ऑप्शन फॉर्म भरा था वो बेटर वाले सब ऑप्शन थे और आपको वो मिल गए हैं। तो अभी कोई चांस नहीं ये कॉलेज आपको फिर से पाने का। तो जिन दोस्तों का ये सवाल है तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि आपको अब कोई चांस नहीं, जो अब इस राउंड में आपको मिला है वही आपको लेना पड़ेगा। तो चलिए सबको अब पता चल गया है कि आपका बेटरमेंट आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। जिनको कोई भी सीट नहीं अलॉट हुई थी उनको भी यहाँ पे ही स्टेटस पता चल जाएगा, उनको इस राउंड में सीट अलॉटमेंट हुई या नहीं है, या फिर उनका खाता खाली है, आपको पता चल जाएगा यहाँ पे। तो ये सिंपल बात है, आपने देख लिया उनके पोर्टल पर ही। अगर जैसे कि हमने पहले देखा Institute-Wise Allotment List भी आप देख सकते हो, वहाँ पे क्लिक किया तो वो आप जैसे कि आपने फर्स्ट राउंड में देखा था उसी प्रकार से आगे उनको आपको लिंक मिल जाएगी CAP Round 2 की। यहाँ से आप कॉलेज वाइज लिस्ट भी डाउनलोड कर कर देख सकते हैं कि उसमें आपका कुछ चेंज हुआ है या नहीं। जी फिलहाल जिस कॉलेज में आपने बेटरमेंट के लिए गए थे सीट एक्सेप्ट करके, उस कॉलेज की आपने खोल के देखी वो लिस्ट तो भी आपको पता चल जाएगा कि आपका क्या हुआ है। यहाँ पे आपको फिर दिखाई देगा कि फर्स्ट राउंड में जो लिस्ट थी उसमें अब ये बदलाव हो चुका है, यहाँ पे कलर्स आ गए। नीचे उसका डिस्क्रिप्शन में उन्होंने सब दे दिया है कि क्या है। और जनरली जो ग्रे कलर में है वो आपको पता चल जाएगा वो ऑलरेडी एडमिटेड है स्टूडेंट वहाँ पे। अगर ब्लू में है तो फिर उनका बेटरमेंट सिर्फ सीट टाइप में है, उनका चॉइस कोड में बदलाव कुछ हुआ नहीं, मतलब उनको पहले से कैटे पहले ओपन का सीट था तो अब उनका उनके कैटेगरी से सीट मिला होगा, उनको ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, उनको सिर्फ सीट टाइप बदलाव, उनका कोई ज़्यादा उनको चेंजेस नहीं हुआ है। जिनका चॉइस मतलब ग्रीन वाले जो है, जिनका बेटर चॉइस कोड में बदलाव है, उनका रियल में बेटरमेंट हुआ है, उनको दूसरा ऑप्शन, दूसरा ब्रांच या फिर दूसरा कॉलेज अलॉट हो चुका है। बाकी के स्टेटस में ज़्यादा चेंजेस नहीं है, तो इसमें भी आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कि अब आगे क्या, जिनको सीट मिली है उन लोगों को तो कॉलेज में ही जाना है एडमिशन के लिए, क्योंकि अब कोई बेटरमेंट नहीं, नहीं है। जिनको बेटरमेंट मिली उनको भी जाना है, जिनको बेटरमेंट नहीं मिली थी उनको भी जाना है। दोबारा फीस जो एक्सेप्टेंस है, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी भरने की कोई ज़रूरत नहीं। सेकंड राउंड में पहली बार जिनको सीट मिली है वही लोग सिर्फ आ, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी भरेंगे, बाकी लोग सीट एक्सेप्टेंस फ़ी नहीं भरेंगे। सिर्फ जो हमने देखा है अभी स्क्रीन पर उसका प्रिंट निकालेंगे और कॉलेज में चले जाएंगे एडमिशन प्रोसेस के लिए। एडमिशन प्रोसेस जनरली कॉलेजेस में क्या होता है, आपको क्या लेकर जाना पड़ता है, आपने कैसे जाना चाहिए, वहाँ पे जनरली क्या क्या स्टेप्स में कॉलेज वाइज थोड़ा सा तो अलग होता है, लेकिन जनरल मैंने व्यू देने की कोशिश की है। वो वीडियो हमारे साइट पर है, सॉरी हाँ, वो वीडियो हमारे चैनल पर है, आप उसे रेफर कर सकते हैं, या फिर आखिर में या फिर मैं आई बटन में देने की कोशिश करूँगा अगर मैं नहीं भूला तो। डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप उसे रेफर कर सकते हो कि थोड़ा सा तैयारी हमें कैसे करना चाहिए कॉलेज को जाने के पहले। तो बात करेंगे कि अभी भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको हमने ये देख लिया कि जिनको बेटरमेंट हुआ है वो भी जा रहे हैं कॉलेज को, जिनको नहीं हुआ वो भी जा रहे हैं, जिन्होंने ऑलरेडी फ्रीज किया था उनका तो कॉलेज भी शुरू हो चुका है। अब जिनको कॉलेज ही मिला नहीं है वो लोग क्या करेंगे, तो बात करते हैं कि आ, उनके फिर मन में होगा कि ये जो सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो गई है, ये बच्चे अगर कॉलेज को नहीं जाते, उसमें से कुछ वो एडमिशन नहीं लेते, तो फिर उन उन जगहों का क्या होता होगा, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और अभी भी कोई होप्स है, अभी भी कोई चांस है उनको एडमिशन पाने का, तो हाँ ज़रूर है, क्योंकि अभी अब अगर जाओगे तो कुछ कॉलेजेस में आपको इंस्टीट्यूट लेवल की सीट, जिन्हें हम मैनेजमेंट कोटा बोलते हैं जनरली, तो वो भी सीट आपको मिल सकती है। बहुत सारे CAP Round 2 के बाद सीट्स खाली रहेंगे, उनकी प्रोसेस भी ऑलरेडी दे दी है। एक्टिविटी शेड्यूल में उनका, उन्होंने तो एक्टिविटी शेड्यूल में उनका ले स्लॉट भी दे दिया। उस स्लॉट में जनरली सेकंड राउंड होने के बाद, मतलब आपका जो ट्वेंटी फर्स्ट तक चलने वाला जो राउंड है, रिपोर्टिंग का पीरियड है, उसके बाद जो भी वैकेंसी रहेगी, जनरली पिछले साल से सीटी सेल ही आपको वैकेंसी डिक्लेयर करता है उनके पोर्टल पर कि, कि कौन से कॉलेज में कितनी वैकेंसी अभी भी बाकी है, तो फिर आप उस कॉलेज के इंस्टीट्यूट लेवल राउंड या फिर स्पॉट राउंड, जनरली हमें जो फेमस वर्ड हो गया अभी स्पॉट राउंड, तो स्पॉट राउंड में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। स्पॉट राउंड क्या है, मैनेजमेंट कोटा क्या है, इंस्टीट्यूट लेवल कोटा क्या है, उनके एडमिशन प्रोसेस में क्या अंतर हो सकता है, इंस्टीट्यूट लेवल राउंड और स्पॉट राउंड में क्या अंतर है, सब मैंने वीडियो बना के रखे, आप सिर्फ उसे रेफर कीजिएगा, आपको सारा उसमें क्लियर हो जाएगा।
उसमें आपको डाउट नहीं आएगा। जनरली प्रोसेस भी मैंने उसके इसमें डिस्कस की है, आपको एप्लीकेशन करना होता है सेपरेट से, आपने सी टी सेल से अब नहीं होगा या फिर ऑप्शन फॉर्म भरने की फिर से ज़रूरत नहीं, आपको उस डायरेक्ट कॉलेज को कांटेक्ट करना है, उस कॉलेज की प्रोसेस आपको फॉलो करनी होगी। जैसे कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कब होगी अराउंड, तो ये जैसे आपका 21 को ख़त्म हो जाएगा, ट्वेंटी सेकंड से प्रोसेस शुरू होगी। आप जिस कॉलेज को टारगेट करना, जहाँ पे आप जाना चाहते हो उस कॉलेज के संपर्क में आप रहिए, उनका वेबसाइट देखते रहिए, आपको इसके बारे में पता चलेगा। जैसे कोई अपडेट आएगा मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। रुकते यहाँ फिर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू।